चलिए जानते हैं आज की देश और दुनिया की सेलेक्टेट काम की और बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनाट में लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भी लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए जानते हैं तो चलिए बड़ते हैं दोस्त उपनी अगली खबर ग्जा में हमास के सैन न धाचे को किया ध्भस्त इसराइली लच्छा मंतरी का कहना खबर सामने आई है इसराइल के रक्षा मंतरी योग गैलेंड ने दावा किया है कि सेना ने उतरी गाजा में हमास लढ़ा के स शेत्रों को खत्म करना जारी रखेगी उन्होंने या भी कहा कि से सातंकी धाचे को नश्ट करने के लिए छापे हवाई हमले विशेश अभियान आदी जारी रहेंगे तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर के उर्देश का सबसे बड़ा टूरिस्ट हब होगा ब्रोक्रेज फर्म जेफ्रीज ने अपनी एक रिपोर्ट में अनुमान जताया है कि आयोध्या में राम मंदिर के भवियुद घाटन से सहर में प्रतिवर्स कम से कम पांच करोन परेटोकों के आने की संभावना है तो इसी के साथ बढ़ते हैं दोस्तों अपनी अगली खब बनर जी ने कथी तोर पर भरकाव भाशर देकर एक और विवात खड़ा कर दिया पार्क सरकस मैदान में सभा को संभोधित करते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर जी ने उन लोगों को कड़ी चेतावनी दी जो भाजपा का समर्थन करते हैं या उन्हें वोट देते हैं बंग ने कथी तोर पर यह भी कहा कि जो काफिर हैं वो डरते हैं जो लड़ते हैं वो जीतते हैं तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर की और मदप्रदेस में कांग्रेस को लग सकता है बड़ा जटका कमलनात के बेटे की वीजेपी में सामिल होने की तयारी आपको बता अचा है कि मदप्रदेस के दिगज नेता और पूर मुख्यमंत्री कमलनात और उनके बेटे नुकुलनात पाला बदलकर बीजेपी में प्रवेश करने की योजना बना रहे हैं मालूम हो कि नुकुलनात मदप्रदेस से कांग्रेस के एक मात्र लोक सबसदस्य हैं तो इसी भ बाद एतिहात के तोर पर शोमार को उनिवर्सिटी के बाहर पुलिस कर्मियों को तैनात कर दिया गया है फिलहाल वीडियो मामले में पुलिस द्वारक कोई एक्शन नहीं लिया गया एक पुलिस अधिकारी ने पीटी आई को बताये कि उनिवर्सिटी के बाहर पुलिस कर्म को लगी मिर्ची पीम नरेंदर मोदी से इस बात का है डर आपको बता दे राम मंदिर की तस्वीर और वीडियो शोचल मीडिया में च्छाई हुई हैं इसी भीच खबर है कि राम मंदिर में हुए प्राण पतिष्टा समारों से भारत के परोशी मुल्क पाकिस्तान को मिर्ची लगी है जी हाँ पाकिस्तान की प्रतिकिया बता रही है कि वह कितने गुस्से में है जो खबर सामने आ रही उसे पता चलता है कि पाकिस्तान इसे हिंदू राष्टवादी राजनीत की जीत के तौर पर देखने में लगा हुआ है यही नहीं पाकिस्तान इसे भारत में होने चकवाद की और इसारा कर रहा है तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर के और फ्रांस में इसलामी कटर पंथ पर एक और सर्जिकल स्ट्राइक हिजाब के बाद विदेशी इमामों पर बैन खबर निकल कर सामने आई है यूरोप में फ्रांस एक ऐसा देश है जो मुस्लिम अलगावादियों में सबसे ज़्यादा परिशान है 2015 में आईएस आईएस से जुड़े फ्रांसीसी और बेलजियम को निसाना बनाते हुए आतंकवादी हमला हुआ था उस अटैक में 123 लोग मा खायल हो गये थे मुस्लिम अलगावादियों पर लगाम लगाने के लिए फ्रांस की सरकार ने कुछ बड़े फैसले लिये हैं उन फैसलों में अब विदेशी मुस्लिम इमामों पर रोक लगाना भी शामिल है इसके लिए खास तोर पर कानून बनाया गया है नए कानून के तहद विदेशी इमामों को उनके देश भेजा जाएगा या उन्हें इस्थानी मस्जिदों में कम महत वाली भोमिका में रखा जाएगा तो इसी बीजबरते हैं दोस्तों अगली खबर की और अमेरिका पर चार मोर्चे से होगा हमला बीना मैदान में उतरे इरान कैसे दे गई हैं सीरिया और इराक में अमेरिकी ठिकानों पर हमले तेज हो गये हैं रिपोर्ट के मुताबिक लाल सागर में हूती का हमला और विद्व Anytime होने वाला है इरान भलेही से युद में शामिल नहों लिकिन इरानी हतियारों से अमेरिका के कि खिलाब्व जंग बहत घा तक दौर तक जा सकती है यानि अमेरिका के खिलाब चक्र व्यू तयार किया जा चुका है तो इसी भी बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर क्यों जहाजों पर हमला गंभीर चिंता का विसे पश्चिमेश या संकट पर भी बोले जैसंकर खबर निकल कर सामने आई है भारत के आ जान की दो दिन की यात्रा पर तेरान पहुँचे जैसंकर ने अपने समकच होसायन अमीर अब्दुलाहियन के साथ दिपच्ची बैठक में विबनमुद्धों पर चर्चा के बाद संयुक्त प्रेस कांफरेंस को संबोधित कर रहे थे जैसंकर ने कहा कि हाल ही में हिंद महा पूर है तो इसी भी बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर की और जामिया यूनिवर्सिटी में लगे बाबरी के नारे वीडियो वाइरल होने पर पुलिस की गई तैनात खबर निकल कर सामने आई है दिली की जामिया मिलिया इसलामिया यूनियर्सिटी में स्ट्राइक फर ब पताय कि उनिवर्सिटी के बाहर पुलिस कर्मियों की तैनाती एक एतियाती कदम है यहां राम मंदिर 25 समारो आगामी घरतन दिवस के मद्दे नजर किया गया जाहिर तोर पर परिसर के अंदर एक विरोध प्रदर्सन आयोजित किया गया था लेकिन इस सम्मंद में कैमपस के बाहर कुछ नहीं हुआ तो इसी बीच बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर की रएद्या के राम मंदिर से पाकिस्तान को लगी मिर्ची है पीम नरेंडर मोदी से इस बात का है डर आपको बता दे राम मंदिर की तस्वीर और वीडियो शोशल मीडिया में च्छाई हुई है इसी बीच खबर है कि राम मंदिर में हुए प्राण पतिष्टा समारों से भारत के पडोसी मुल्क पाकिस्तान को मिर्ची लगी है जी हाँ पाकिस्तान की प्रतिकिया बता रही है कि वा कितने गुस्से में है जो खबर सामने आ रही उससे पता चलता है कि पाकिस्तान इसे ह बयान जारी करके कहा गया है कि पिछले 31 साल का घटना करम भारत में बढ़ते बहुत संख्यक वात की ओर इसारा कर रहा है तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर के और फ्रांस में इसलामी कटर पंथ पर एक और सर्जिकल स्ट्राइक हिजाब के बाद विदेशी इमा हमला हुआ था उस अटैक में 123 लोग मारे गए और करीब 500 घायल हो गए थे मुस्लिम अलगवादियों पर लगाम लगाने के लिए फ्रांस की सरकार ने कुछ बड़े फैसले लिये हैं उन फैसलों में अब विदेशी मुस्लिम इमामों पर रोक लगाना भी शामिल है इसके खास तोर पर कानून बनाया गया है नए कानून के तहट विदेशी इमामों को उनके देश भेजा जाए गई या उन्हें स्थानी मस्जिदों में कम महत्त वाली भोमिका में रखा जाएगा तो इसी बीज बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर की और अमेरिका पर चार पाई जल्द कर देगा अब इरान समर्थित गुटों को पलटवार की खुली छूट दे दी गई है सीरिया और इराक में अमेरिकी ठीकानों पर हमले तेज हो गए हैं रिपोर्ट के मुताबिक लाल सागर में हूती का हमला और विद्ध्वनसक होने वाला है इरान की शह पर अमेरिका पर चार मोर्चे से हमला होना तैम माना जा रहा है इरान भले ही इस युद्ध में शामिल ना हो लेकिन इरानी हतियारों से अमेरिका के खिलाफ जंग बेहत घा तक दौर तक जा सकती है यानि अमेरिका के खिलाफ चक्रव्यू तयार किया जा चुका है तो इसी भी चिंता का विशय बताते हुए विदेश मंत्री एस जैसंकर ने कहा कि या भयानक इस्थित किसी विदेश के हित में नहीं है। उन्होंने कहा कि इस तरह की खत्रों का भारत की हुर्जा और आर्थिक हितों पर सीधा असर पड़ता है। इरान की दो दिन की यात्रा पर तेरान पहुँचे जैसंकर ने अपने समकच होसायन अमीर अब्दुलाहियन के साथ दिपच्ची बैठक में विबनमुद्धों पर चर्चा के बाद संयुक्त प्रेस कांफरेंस को संबोधित कर रहे थे। जैसंकर ने कहा कि हाल ही में हिंद महासागर की इस महत्तपूर हिस्से में समुद्री व्योसाइक नवहान की सुरच्चा के लिए खत्रा भी बढ़ा है। लासागर में जहाजों पर हमलों के संदरब में उन्होंने जोर देते विये कहा कि संकट को सीगरता से दूर किया जाना महत्तपूर है।